बाकी यहाँ पर भी आपको इस गाड़ी के अंदर जो है 16 इंच के व्हील्स मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर अलॉय व्हील्स दे रखे हैं जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलते हैं। ओ जो है इस गाड़ी का वो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल भी है, फोल्डेबल भी है, टर्न इंडिकेटर यहाँ पर दे रखा है जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर बूट स्पेस की बात करें तो वो आपको मिल जाएगा इस गाड़ी के अंदर 308 लीटर्स का। ब्रेजा के अंदर आपको ज़्यादा बूट स्पेस देखने को मिलेगा एज़ कंपेयर टू FRONX. यहाँ पर आपको मिलेगा 328 लीटर्स का। कुछ इस तरीके का इंटीरियर आपको ब्रेजा के अंदर देखने को मिलेगा जो कि एकदम खाली खाली सा लगता है एज़ कंपेयर टू FRONX. तो कुछ इस तरीके का काफ़ी प्रीमियम सा इंटीरियर आपको FRONX के अंदर देखने को मिलेगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Rohit chouhan और स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में, जहां पर आज हमारे पास में है मारुति सुजुकी ब्रेजा का LXI variant और FRONX का डेल्टा प्लस वेरिएंट। अगर आप 2024 के अंदर ब्रेजा या FRONX दोनों ही गाड़ियों में से कोई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपको इन दोनों गाड़ियों के बारे में सारी बातें पता चल जाएगी। कीमत की बात करें तो ब्रेजा का जो LXI variant है उसका एक शोरूम प्राइस है आठ लाख चौंतीस हज़ार रुपये। ऑन रोड हमारे यहाँ ये गाड़ी आपको इंदौर मध्य प्रदेश में नौ लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास पहुँच जाती है। और FRONX की बात करें तो FRONX का एक शोरूम प्राइस है आठ लाख अठहत्तर हज़ार रुपये और ऑन रोड ये गाड़ी आपको पड़ेगी दस लाख रुपये की। अब दोनों ही गाड़ियों के अंदर एज सच कीमत में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, तीस पैंतीस हज़ार रुपये का डिफरेंस है, लेकिन लुक्स वगैरह में काफ़ी सारे डिफरेंस दोनों ही गाड़ियों के अंदर मिल जाते हैं। तो सारी डिटेल्स के बारे में हम बात करने वाले हैं और कंक्लूजन में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपके लिए कौन सी गाड़ी बेस्ट हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों की चाबी की। तो यहाँ पर आप FRONX की चाबी देख सकते हो, आ, कुछ इस तरीके की चाबी आपको FRONX के अंदर देखने को मिलेगी। लॉक अनलॉक का बटन दे रखा है, पीछे की तरफ सुजुकी का लोगो मिल जाता है। सेम की आपको जो है आपकी ब्रेजा के अंदर भी देखने को मिलेगी। की के अंदर ऐसा कोई डिफरेंस है ही नहीं। दोनों गाड़ियों की जो चाबी है वो ऑलमोस्ट सेम है। दोनों को अगर आप पास में रख दो तो आपको कोई डिफरेंस पता ही नहीं लगेगा। लॉक अनलॉक का बटन, पीछे की तरफ सुजुकी का लोगो दे रखा है, कोई डिफरेंस है ही नहीं की के अंदर। ठीक है, इन दोनों को मैं साइड में रख देता हूँ। बाकी फ्रंट लुक से शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको जो है कुछ इस तरीके का लुक FRONX के अंदर देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको ब्रेजा के अंदर कुछ इस तरीके का लुक मिलता है। पहले हम FRONX की बात करते हैं तो FRONX के अंदर आपको जो है एलईडी डीआरएल दे रखे हैं और इसमें आपको जो है इंडिकेटर भी एलईडी में मिलता है, वो एक अच्छी बात है। ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको एलईडी में हेडलाइट सेटअप दे रखा है जो कि रिफ्लेक्टर बेस्ड है। ये आपके दो लो बीम के लिए मिल जाते हैं, ये आपको हाई बीम के लिए दे रखा है। इसमें ऑटो हेडलैम्प भी आते हैं तो शाम होते ही सही ये अपने आप ऑन हो जाते हैं, तो वो एक अच्छी बात है। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर क्रोम क्रोम गार्निश ग्रिल के अंदर मिल जाएगी, सुजुकी का लोगो यहाँ पर दे रखा है। ओवरऑल लुक आप देख सकते हैं, FRONX का लुक देखने में एकदम बढ़िया सा लगता है। है तो ये हैचबैक टाइप की गाड़ी, लेकिन लुक्स के मामले में ये गाड़ी जो है एकदम मिनी ग्रैंड विटारा वाली फील दे देगी। यहाँ पर ब्रेजा की बात करें तो ब्रेजा के अंदर जो है आपको कुछ इस तरीके का लुक देखने को मिलेगा। ब्रेजा एक कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी है तो ये थोड़ी सी एसयूवी टाइप लगती है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ब्रेजा के LXI variant के अंदर आपको जो है प्रोजेक्टर में हेडलाइट सेटअप दे रखा है बेस वेरिएंट से, वो एक अच्छी बात है। और ये जो है हेलोजन में है क्योंकि ये बेस वेरिएंट है। बाकी आपका जो इंडिकेटर है वो भी हेलोजन में मिलेगा और पायलट लैंप एक यहाँ पर दे रखा है।
इस गाड़ी के अंदर क्योंकि इसका हेडलाइट सेटअप ऊपर है तो फॉग लैम्प की ज़रूरत है, लेकिन इस गाड़ी के अंदर कोई फॉग लैम्प वगैरह नहीं आते, एक्सेसरी में आप लगवा सकते हो। स्किड प्लेट कुछ इस तरीके की दे रखी है, ग्रीस जो क्रोम की गार्निश है वो आपको यहाँ पर भी मिलेगी, सुजुकी का लोगो दे रखा है। और नीचे की तरफ आप देखेंगे तो प्लास्टिक का पार्ट काफ़ी ज़्यादा इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगा, मतलब एक क्लेडिंग टाइप ज़्यादा दे रखी है जो कि आपको FRONX के अंदर कम देखने को मिलती है। ओवरऑल लुक की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो आ, आपको जो है FRONX के अंदर कुछ इस तरीके का लुक देखने को मिलेगा जो कि एकदम टॉप मॉडल वाली फील देता है। वहीं जो ब्रेजा का बेस मॉडल है तो वो थोड़ी सी कम लुक यहाँ पर अच्छी प्रोवाइड कर रहा है। ब्रेजा का जो लुक है वो कम अच्छा लगता है और जो FRONX का लुक है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रंट से देखने में। बाकी अगर साइड लुक की बात करें तो सबसे पहले आपको ब्रेजा का साइड लुक दिखा देता हूँ। तो ब्रेजा के अंदर आपको जो है कुछ इस तरीके का साइड लुक देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आ, आपको इस गाड़ी के अंदर जो है सोलह इंच के स्टीलिम दे रखे हैं। कोई भी आपको जो है इस गाड़ी के अंदर अलॉयज़ का ऑप्शन नहीं मिलेगा। आगे की तरफ डिस्क ब्रेक दे रखे हैं, रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं। टायर प्रोफाइल की बात करें तो वो मिलता है आपको two one five sixty R sixteen का। और जो क्लेडिंग है ये काफ़ी मोटी सी यहाँ पर दे रखी है। ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी के अंदर 198 mm का मिल जाएगा। और ओ आपको इस गाड़ी के अंदर जो है ऑटो एडजस्टेबल मिल जाते हैं, ऑटो फोल्ड नहीं है, हाथ से फोल्ड करना पड़ेगा। इंडिकेटर यहाँ पर जरूर दे रखा है, बॉडी कलर ओ मिल जाते हैं। बॉडी कलर डोर हैंडल भी यहाँ पर दे रखे हैं। पीछे की तरफ आप देखेंगे तो रूफ रेल दे रखी है, कोई भी आपको जो है रूफ रेल वगैरह नहीं मिलती, शार्क फिन एंटीना जरूर दे रखा है। बाकी इस गाड़ी का जो फ्यूल टैंक है वो आपको फोर्टी एट लीटर्स का मिल जाएगा। बड़ा सा क्वार्टर ग्लास यहाँ पर दे रखा है। वहीं अगर मैं बात करूँ FRONX के साइड लुक की तो यहाँ पर आप देख सकते हो FRONX के अंदर कुछ इस तरीके का साइड लुक आपको देखने को मिलेगा जो कि एकदम कूपे डिज़ाइन टाइप देखने में लगता है। बाकी यहाँ पर भी आपको इस गाड़ी के अंदर जो है 16 इंच के व्हील्स मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर अलॉय व्हील्स दे रखे हैं जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलते हैं। कुछ इस तरीके के ग्रे कलर में अलॉय व्हील्स दे रखे हैं और आगे की तरफ डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं, ठीक है। और ब्रेजा के अंदर अलॉयज़ वगैरह नहीं आते हैं। और जो टायर प्रोफाइल है इसका वो one ninety five sixty R sixteen का है, उसमें दो सौ पंद्रह है। ओवरऑल अलॉय आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो ग्राउंड क्लियरेंस है FRONX के अंदर वो आपको 190 mm का मिलेगा और जो ब्रेजा है उसके अंदर आपको 198 mm का मिलता है। क्लेडिंग वगैरह यहाँ पर भी दे रखी है। और ओ जो है इस गाड़ी का वो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल भी है, फोल्डेबल भी है, टर्न इंडिकेटर यहाँ पर दे रखा है जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलेगा। दूसरी चीज़ यहाँ पर एक एक्स्ट्रा चीज़ मिल जाएगी कि यहाँ पर FRONX के अंदर आपको रूफ रेल दे रखी है जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलती है। बाकी डोर हैंडल वगैरह सब सेम है। रियर में यहाँ पर भी ड्रम ब्रेक्स दे रखे हैं, उसमें भी ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको 37 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी और उसमें आपको जो है 48 लीटर्स की full tank fuel tank capacity मिल जाती है। बाकी अगर रियर की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों को आप यहाँ पर साइड बाई साइड देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का लुक रियर से मिल जाएगा। सबसे पहले FRONX की बात करें तो FRONX के अंदर आपको जो है हाई माउंट स्टॉप लैम्प दे रखा है, आपका जो स्पॉइलर है वो मिल जाएगा, डिफॉगर यहाँ पर मिल जाता है, सुजुकी का लोगो दे रखा है। कनेक्टिंग में टेल लाइट सेटअप यहाँ पर मिलेगा, लेकिन कनेक्टिंग टेल लाइट सेटअप इस गाड़ी के अंदर पूरा वर्क नहीं करता है, केवल इतना काम करता है, ये रिफ्लेक्ट करता है रात के टाइम पे, ये टॉप मॉडल में आता है केवल। FRONX की बैजिंग यहाँ पर दे रखी है, एलईडी में टेल लाइट सेटअप, एलईडी में ही इंडिकेटर और एलईडी में ही रिवर्स लैंप यहाँ पर दे रखा है। और यहाँ पर दो रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, चार पार्किंग सेंसर दे रखे हैं। उसके बाद अगर बूट स्पेस की बात करें तो वो आपको मिल जाएगा इस गाड़ी के अंदर 308 लीटर्स का। ये सीट आपकी 60-40 स्प्लिट फंक्शन के साथ में आती है। रियर में एक हुक दे रखा है, पार्सल ट्रे भी यहाँ पर मिल जाएगी। ये आपको यहाँ पर मैग्नेटिक बटन दे रखा है, ग्रैब हैंडल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और ओवरऑल लुक आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का लुक यहाँ पर आपको FRONX के अंदर देखने को मिल जाएगा। और वहीं अगर मैं ब्रेजा की बात करूँ तो ब्रेजा के अंदर आपको कुछ इस तरीके का लुक मिलेगा। और यहाँ पर आपको इस गाड़ी के अंदर जो है spoiler, high mount stop lamp दे रखा है। इसमें आपको कोई भी डिफॉगर नहीं मिलेगा, जो कि आपको FRONX के अंदर एक एक्स्ट्रा चीज़ मिल जाती है। बाकी यहाँ पर सुजुकी का लोगो दे रखा है, ब्रेजा की बैजिंग यहाँ पर मिल जाएगी। एलईडी में ही इस गाड़ी के अंदर टेल लाइट सेटअप आता है, इसमें कोई भी कनेक्टिंग टेल लाइट सेटअप यहाँ पर नहीं मिलेगा। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर आपको जो है एलईडी जो आपका इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन में मिलेगा, रिवर्स लैम्प भी हेलोजन में ही दे रखा है, ठीक है। चार रिवर्स पार्किंग सेंसर और दो रिफ्लेक्टर यहाँ पर भी दे रखे हैं, सेम चीज़ आती है रियर से। और बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पर जो है ब्रेजा के अंदर आपको ज़्यादा बूट स्पेस देखने को मिलेगा एज़ कंपेयर टू FRONX. यहाँ पर आपको मिलेगा 328 लीटर्स का। और जो स्पेयर व्हील है वो दोनों ही गाड़ियों के अंदर 16 इंच का स्टील रिम दे रखा है, ठीक है। और इसके अंदर एक चीज़ है, ब्रेजा के अंदर एक चीज़ आपको FRONX से कम देखने को मिलेगी और वो है 60-40 स्प्लिट फंक्शन सीट्स। FRONX के अंदर आपको 60-40 स्प्लिट फंक्शन सीट्स भी मिलती है और एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। यहाँ पर कोई आ, हाँ यहाँ पर हुक भी दे रखा है और पार्सल ट्रे वगैरह आप बेस मॉडल में एक्सपेक्ट ना ही करें, ठीक है। ग्रैब हैंडल दे रखा है और यहाँ से आप जो है इस गाड़ी का बूट खोल सकते हैं, वो बटन जरूर मिल जाता है, ठीक है। ओवरऑल लुक आप देख लो। लुक्स की बात करें तो रियर से देखने में थोड़ी सी ब्रेजा बड़ी बड़ी सी लगती है और अच्छी बोल्ड सी डिज़ाइन में लगेगी। वहीं FRONX जो है थोड़ी सी हैचबैक टाइप सी लुक दे देती है। लुक्स दोनों ही गाड़ियों की अच्छी लगती है, वैसे तो देखने में कोई दिक्कत नहीं है लुक्स के मामले में। और अब बात करते हैं इंटीरियर की, तो पहले मैं आपको ब्रेजा का ही इंटीरियर दिखा देता हूँ क्योंकि ये बेस मॉडल है तो इसके अंदर कुछ चीज़ें कम देखने को मिलेगी। और यहाँ से आप डोर खोल सकते हो, कुछ इस तरीके का डोर ट्रिम यहाँ पर आपको ब्रेजा के अंदर मिल जाएगा। ये पूरा ऑल ब्लैक थीम में मिल जाता है। और यहाँ पर आपको बेस मॉडल से ही चारों पावर विंडो दे रखी है, वो एक अच्छी बात है। और ड्राइवर साइड की one touch down one touch आपके साथ में आती है, वो भी एक अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑल ब्लैक थीम दे रखी है, बॉटल होल्डर दे रखा है, स्पीकर की प्लेसमेंट दे रखी है, लेकिन स्पीकर वगैरह इसके अंदर नहीं आते हैं। यहाँ से आप जो है इस गाड़ी का डोर हैंडल को आ, मतलब लॉक अनलॉक कर सकते हो, कुछ इस तरीके का डोर हैंडल यहाँ पर मिल जाता है। ट्विटर की प्लेसमेंट भी दे रखी है, लेकिन ट्विटर वगैरह आते नहीं है। ओवरव्यू में आप केवल इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड नहीं कर सकते हैं। उसके बाद सीट के अंदर कोई भी height adjustable driver side seat नहीं मिलेगी। सीट अच्छी खासी चौड़ी दे रखी है, कंफर्टेबल सीट है इस गाड़ी के अंदर। यहाँ से आप फ्यूल लिड खोल सकते हैं, यहाँ से आप बोनट खोल सकते हैं। एबीसी तीनों पेडल दे रखे हैं और डेड पेडल भी आपको मिल जाएगा। बाकी ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन और यहाँ पर आपको जो है हेडलाइट लेवलर भी दे रखा है। इंटीरियर की बात करें तो कुछ इस तरीके का इंटीरियर आपको ब्रेजा के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि एकदम खाली खाली सा लगता है as compare to Fronx. Fronx के अंदर थोड़ा सा भरा भरा सा इंटीरियर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का एकदम बेसिक सा इंटीरियर ब्रेजा के अंदर मिल जाता है। और इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ पर दे रखा है। सेम FRONX की तरह मिलता है। ये टेकोमीटर है, ये स्पीडोमीटर है। बीच में आपको यहाँ पर फ्यूल दिखा देगा, यहाँ पर टेम्परेचर दिखा देगा, यहाँ पर गियर इंडिकेट कर देगा और आपकी जो रेंज वगैरह है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिखा देता है, ठीक है। रेंज, ओडोमीटर सारी चीज़ें यहाँ पर दिखा देगा। दोनों ही गाड़ियों के अंदर दो एयरबैग आते हैं और अगर आप FRONX का डेल्टा प्लस ऑप्शनल लेते हैं तो वहाँ पर आपको छः एयरबैग मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर ब्रेजा के अंदर वो ऑप्शन आपको नहीं मिलता है, ठीक है। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर कुछ इस तरीके का स्टीयरिंग व्हील दे रखा है, सुजुकी का लोगो दे रखा है, A B S, E B D, traction control वगैरह सेफ्टी फीचर्स आपको मिल जाते हैं। और यहाँ पर हेडलाइट के कंट्रोल्स और यहाँ पर वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। इस गाड़ी के अंदर ऑटो हेडलैम्प नहीं आते हैं, जो कि आपको FRONX के अंदर मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर कोई भी म्यूजिक सिस्टम वगैरह नहीं आता है, तो वो चीज़ आपको FRONX के अंदर एक एक्स्ट्रा मिल जाएगी। चार स्पीकर FRONX के अंदर एक्स्ट्रा आपको मिल जाते हैं। एसी वेंट्स का डिज़ाइन दोनों ही गाड़ियों के अंदर सेम है। हैजार्ड लाइट का बटन यहाँ पर दे रखा है। मैनुअल एसी यहाँ पर मिलेगा, जो कि FRONX के अंदर ऑटोमेटिक आता है। उसके बाद आ, उसके बाद यहाँ पर आपको ये एसी के कंट्रोल दे रखे हैं, बारह का चार्जिंग सॉकेट एक यहाँ मिल जाएगा और यहाँ पर कोई भी पोर्ट वोर्ट नहीं दे रखा है। एक फ़ोन रखने के लिए स्पेस दे रखी है। फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा। दो कप होल्डर दे रखे हैं, मैनुअल हैंड ब्रेक यहाँ पर मिल जाता है और पीछे आप यहाँ पर कोई भी अपना सामान वामान रख सकते हो। आर्मरेस्ट इसके अंदर भी नहीं आता है और आर्मरेस्ट आपको FRONX के अंदर भी नहीं मिलेगा। Manual day and night I R V M यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो एक टिकट होल्डर मिल जाएगा और इस साइड आप देखेंगे तो आपको इस गाड़ी के अंदर जो है कोई भी वेनिटी मिरर वगैरह नहीं दे रखा है। एडजस्टेबल ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं, दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे केवल आपको आगे की तरफ, पीछे आपको नहीं मिलने वाले हैं। ऑल ब्लैक थीम में यहाँ पर इंटीरियर मिलता है। बाकी अगर बात करें ग्लव बॉक्स की तो ग्लव बॉक्स के अंदर आपको अच्छी खासी स्पेस मिल जाएगी। ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पेस वगैरह के मामले में थोड़ी सी ब्रेजा बड़ी है तो उसके अंदर थोड़ा सा स्पेस ज़्यादा है, लेकिन FRONX के अंदर थोड़ा सा कम है एज़ कंपेयर टू ब्रेजा। अब हम चलते हैं FRONX की तरफ, FRONX का इंटीरियर दिखा देता हूँ, फिर हम दोनों ही गाड़ियों के रियर स्पेस की बात करेंगे। FRONX के इंटीरियर की बात करें तो FRONX के अंदर कुछ इस तरीके का इंटीरियर देखने को मिलेगा, जो कि प्रीमियम सा लगता है एज़ कंपेयर टू ब्रेजा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके की ब्राउन से फिनिश इस गाड़ी के अंदर मिलेगी। ये आपके डोर हैंडल दे रखे हैं, लॉक अनलॉक करने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा। चारों पावर विंडो इस गाड़ी के अंदर आती है, इसके अंदर भी वही ऑटो डाउन ऑटो आपके साथ में ड्राइवर साइड की विंडो आती है। उसके बाद यहाँ पर सॉफ्ट टच एलिमेंट दे रखा है, ठीक है, बोतल होल्डर दे रखा है, स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाएगी। चार स्पीकर यहाँ पर मिल जाते हैं। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर एक और चीज़ एक्स्ट्रा है कि यहाँ पर आपको ऑटो फोल्डेबल ओआरवीएम मिल जाएंगे, जो कि आपको FRONX Brezza है उसके अंदर नहीं मिलते हैं, ठीक है। ऑटो यहाँ पर कोई भी आपको height adjustable driver side seat नहीं मिलेगी, जो कि आपको ब्रेजा के अंदर भी नहीं मिलती है, तो वो दोनों ही गाड़ियों के अंदर सेम है। उसके बाद ए बी सी दोनों पेडल दे रखे हैं, डेड पेडल यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर बोनट ओपनर, फ्यूल ओपनर दे रखा है। उसके बाद यहाँ पर ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन, ऑटो स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है, हेडलाइट लेवलर यहाँ पर दे रखा है। ऑटो स्टार्ट स्टॉप इस गाड़ी के अंदर एक एक्स्ट्रा फीचर है, जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलने वाला है। बाकी अगर इंटीरियर की बात करें तो कुछ इस तरीके का काफ़ी प्रीमियम सा इंटीरियर आपको FRONX के अंदर देखने को मिलेगा।
जो कि ब्रेजा के अंदर आपको नहीं मिलता है, ठीक है। अगर आपको तीस चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देकर कुछ इस तरीके का काफ़ी प्रीमियम सा इंटीरियर मिल रहा है तो लेने में क्या हर्ज है। स्टेयरिंग पे यहाँ पर एक्स्ट्रा चीज़ें मिलेंगी कि यहाँ पर आपको जो है स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल दे रखे हैं, या टेलीफोनी के कंट्रोल्स, सुजुकी का लोगो और क्रोम रिंग यहाँ पर मिल जाती है। अगर आपको FRONX के अंदर छः एयरबैग चाहिए 1.2 लीटर वाली के अंदर, तो आप डेल्टा प्लस ऑप्शनल ले लो, उसके अंदर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर बात करें हम इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगा। ये आपका टेकोमीटर दे रखा है, ये स्पीडोमीटर मिल जाएगा और इसमें भी वही सेम बीच में यहाँ पर आपको ऑडो दिखा देगा, रेंज वगैरह दिखा देगा, इस साइड आपको फ्यूल दिखा देगा, इस साइड आपको टेम्परेचर, ऑलमोस्ट सेम सा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दोनों ही गाड़ियों के अंदर मिलता है, ठीक है। यहाँ पर एक और चीज़ एक्स्ट्रा मिल जाएगी कि यहाँ पर आपको जो है सात इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, जिसमें आपको Android Auto, Apple CarPlay wireless दे रखा है, जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलने वाला है। दूसरा, यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर जो है कुछ इस तरीके के एसी वेंट दे रखे हैं, एजर्ड लाइट का बटन यहाँ पर मिल जाएगा और यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिल जाता है, जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलता है, ठीक है। यहाँ पर एक और चीज़ एक्स्ट्रा है कि यूएसबी का पोर्ट दे रखा है, बारह का चार्जिंग सॉकेट एक यहाँ पर मिल जाएगा, फ़ोन वोन आप यहाँ पर रख सकते हो, बोतल यहाँ पर रख सकते हो। आपका जो फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है वो मिल जाता है, मैनुअल हैंड ब्रेक दे रखा है और यहाँ पर भी आपको कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर manual day and night I R V M same मिलता है। यहाँ पर लाइट दे रखी है और इस साइड आपको कोई भी टिकट होल्डर वगैरह नहीं मिलने वाला है। इस साइड आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलता है। ओवरऑल इंटीरियर आप देखो, ब्रेजा के अंदर एकदम बेसिक सा इंटीरियर देखने को मिलेगा। वहीं अगर मैं बात करूँ FRONX की, तो FRONX के अंदर थोड़ा प्रीमियम इंटीरियर देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो सिल्वर फिनिश मिलती है या ब्रॉन्ज फिनिश मिलती है, उसके बाद ये मरून टाइप से दे रखी है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ग्लव बॉक्स के अंदर आपको इतनी स्पेस मिल जाती है। और ओवरऑल इस गाड़ी का इंटीरियर जो है ज़्यादा प्रीमियम लगता है एज़ कंपेयर टू ब्रेजा, ठीक है, क्योंकि ये नेक्सा की गाड़ी है तो आपको सर्विस एक्सपीरियंस भी जो है ज़्यादा अच्छा मिलेगा एज़ कंपेयर टू अरीना। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर पांचों के पांचों एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, जो कि आपको FRONX के अंदर आ, मतलब इस गाड़ी के अंदर आपको पांचों के पांचों एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे, जो कि आपको ब्रेजा के अंदर नहीं मिलने वाले हैं। ओवरऑल इंटीरियर आप देख लो कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। अब हम जो है दोनों ही गाड़ियों के रियर स्पेस की बात करते हैं कि रियर में आपको दोनों ही गाड़ियों के अंदर क्या क्या डिफरेंस मिल जाएंगे। और अगर रियर स्पेस की बात करें तो यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर कुछ इस तरीके का डोर ट्रिम मिलता है, वही फ्रंट की तरह दे रखा है, पावर विंडो का बटन है, ये आपका बोतल होल्डर है और ये स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है। डोर हैंडल वगैरह आपके बेसिक से मिलेंगे। और अगर मैं आपको बैठ कर दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो उसके अंदर बैठने में थोड़ा सा ये है कि आपको सिर झुका के बैठना पड़ता है। बाकी स्पेस के मामले में यहाँ पर भी कोई इशू नहीं है। यहाँ पर आप लेग रूम देख सकते हो, थाई सपोर्ट में थोड़ी सी दिक्कत है यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर। बाकी हेडरूम के मामले में कोई इशू नहीं है। मेरी हाइट छः फीट के आसपास है, अगर आपकी हाइट छः फीट से भी ज़्यादा है तो फिर तो आपको थोड़ा इशू होने वाला है, लेकिन मुझे यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं हो रही है। एडजस्टेबल ग्रैब हैंडल यहाँ पर दे रखा है, इसमें कोई भी रियर में एसी वेंट वगैरह आपको नहीं मिलेंगे। बाकी यहाँ पर आपको बारह का चार्जिंग सॉकेट एक ज़रूर मिल जाएगा। अगर आप इस गाड़ी के अंदर तीन लोग भी बैठाना चाहो तो बैठ सकते हो, कोई इशू नहीं है। Sixty forty split function seat इस गाड़ी के अंदर आती है। रियर में तीनों ही एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो इस गाड़ी के अंदर एक क्वार्टर ग्लास भी दे रखा है।
ओवरऑल स्पेस के मामले में कोई इशू नहीं है, कंफर्टेबली आप इस गाड़ी के अंदर बैठ सकते हो। अब हम जो है ब्रेजा की बात करते हैं कि ब्रेजा के अंदर आपको कैसा क्या स्पेस मिल जाता है। तो यहाँ पर ब्रेजा की बात करें तो आपको ब्रेजा के अंदर जो है कुछ इस तरीके का डोर ट्रिम देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये थोड़ा सा डोर ट्रिम बड़ा सा देखने को मिलता है। पावर विंडो का बटन, वही डोर हैंडल, लॉक अनलॉक करने के लिए वाटर होल्डर, स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है, लेकिन यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर जो है स्पीकर नहीं आते हैं। आगे की सीट मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ, फिर मैं आपको बैठ कर दिखाता हूँ कि मेरे हिसाब के बंदे के हिसाब से कितना स्पेस यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, अब रियर में चलते हैं तो मैं आपको रियर में स्पेस दिखा देता हूँ। और इसके अंदर जो है थोड़ा सा बैठना आसान है। इसके अंदर व्हील कैप भी आती है। अगर आप व्हील कैप मतलब आप सोच रहे होंगे कि व्हील कैप नहीं आती तो ब्रेजा के बेस वेरिएंट से आपको कंपनी व्हील कैप दे देती है, तो वो एक अच्छी बात है। लग के नहीं आती, मतलब कंपनी दे देती है साथ में। अगर ब्रेजा के अंदर बैठने की बात करें तो इसके अंदर बैठना थोड़ा सा ईजी है एज़ कंपेयर टू FRONX, क्योंकि उसका छत थोड़ा सा नीचे की तरफ है तो उसमें थोड़ा सा बैठने में दिक्कत होती है। अब यहाँ पर आप देखो कि सीट मैंने थोड़ी सी पीछे कर रखी है, लेकिन स्पेस के मामले में मुझे कोई इशू नहीं है। छः फीट के बंदे के हिसाब से अच्छा स्पेस है। थाई सपोर्ट के मामले में भी कोई इशू नहीं है। अगर मैं बात करूँ हेडरूम की तो यहाँ पर हेडरूम जो है मुझे कुछ इतना मिल रहा है, तो यहाँ पर हेडरूम अच्छा खासा मिल जाएगा। रियर में इस गाड़ी के अंदर कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा है, जैसे कि यहाँ पर रियर में आपको एसी वेंट मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट नहीं दे रखा है, जो कि आपको FRONX के अंदर मिलता है। उसके बाद हम्प यहाँ पर मिल जाता है, तीन लोग आप इसके अंदर भी बैठ सकते हो। इसके अंदर यहाँ पर जो है कमी वो है एडजस्टेबल हेडरेस्ट की या हेडरेस्ट की, मतलब एडजस्टेबल तो दूर की बात, कंपनी ने यहाँ पर फिक्स्ड हेडरेस्ट भी नहीं दिए हैं, तो वो एक चीज़ है। तो वो एक आ, मतलब चीज़ क्या बोलते हैं उससे आखरती है हमारी भाषा में बोले तो, मतलब वो थोड़ा सा बुरा लगता है कि हाँ 10 लाख रुपए की गाड़ी लेने के बावजूद एडजस्टेबल हेडरेस्ट या फिक्स्ड हेडरेस्ट तक नहीं मिल रहे हैं। अगर आप बाहर लगवाना चाहो तो बाहर तो लग जाते हैं, लेकिन फिर भी जो कंपनी फिटेड की बात होती है वो अलग ही होती है। बाकी स्पेस के मामले में दोनों ही गाड़ियों के अंदर कोई दिक्कत नहीं, अच्छा खासा स्पेस दोनों ही गाड़ियों के अंदर मिल जाता है। तो अब हम जो है इन दोनों गाड़ियों के इंजन की बात करेंगे, उसके बाद हम कंक्लूजन पे आते हैं कि दोनों ही गाड़ियों में से आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। बात करें अगर इंजन की तो सबसे पहले आपको FRONX का इंजन बता देता हूँ। FRONX के अंदर आपको कुछ इस तरीके का इंजन मिलेगा। यहाँ पर आपको 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर इंजन देखने को मिलेगा, नेचुरली एस्पिरेटेड, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 88.50 bhp की और 113 Nm का टॉर्क। माइलेज की बात करें तो कंपनी के लिए माइलेज है साढ़े इक्कीस का, लेकिन इन रियल वर्ल्ड अगर आप इस गाड़ी को चलाओगे तो आपको 18 से 20 या 20 प्लस आराम से माइलेज ये दे देती है। वहीं अगर मैं बात करूँ ब्रेजा की, तो ब्रेजा के अंदर आपको जो है सेगमेंट में सब, सबसे बढ़िया इंजन देखने को मिलेगा, 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 101 bhp की और एक सौ सैंतीस एन एम का टॉर्क। यहाँ पर जो है आपको FRONX से ज़्यादा पावर देखने को मिलेगी और जो इस गाड़ी का कंपनी क्लेम माइलेज है वो 17 किलोमीटर प्रति लीटर का है, क्योंकि यहाँ पर ब्रेजा के L X I V के अंदर आपको कोई भी स्मार्ट हाइब्रिड का ऑप्शन नहीं मिलता है और स्मार्ट हाइब्रिड होने या ना होने से ऐसा कोई ज़्यादा डिफरेंस होता ही नहीं है। ब्रेजा हमारे गांव में एक बंदे के पास है, उसकी गाड़ी बारह तेरह का माइलेज देती है, तो उस हिसाब से आप देख लो पंद्रह सौ सीसी गाड़ी के होने के बावजूद भी आपको स्कॉर्पियो जैसा माइलेज मिल रहा है, ठीक है। ओवरऑल इंजन भी आप देख सकते हैं, इंजन दोनों ही गाड़ियों के स्मूथ है, रिलायबल है, इंजन के मामले में कोई इशू नहीं है। इंसुलेशन यहाँ पर दे रखी है, इंसुलेशन वहाँ पर भी मिल जाएगी। इस गाड़ी को जो है फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली हुई है, मतलब पुरानी वाली प्री फेसलिफ्ट ब्रेजा को। वहीं अगर FRONX की बात करें तो FRONX का जो है मारुति ने इंटरनल मतलब क्रैश टेस्ट किया, लेकिन उसकी अभी रिपोर्ट बाहर आई नहीं है, ठीक है। इंजन बोनट हम बंद कर देते हैं दोनों ही गाड़ियों का, फिर बात करते हैं कंक्लूज़न की।
बाकी अब बात करते हैं कंक्लूज़न की कि आपको कौन सी गाड़ी दोनों ही गाड़ियों में से लेनी चाहिए। तो देखो ब्रेज़ा आपको नौ लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास पड़ेगी, FRONX पड़ेगी आपको दस लाख रुपए की। तो कंक्लूज़न ये है कि FRONX के अंदर आपको अच्छे लुक्स मिल जाएंगे, अच्छे फीचर मिल जाएंगे, उसके बाद माइलेज वगैरह भी आपको FRONX के अंदर ज़्यादा मिल जाती है। FRONX ज़्यादा प्रैक्टिकल बन जाती है अगर आपकी रनिंग ज़्यादा है तो, क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस इसके अंदर भी अच्छा है, वन नाइन्टी एम एम है और मिनिमल फीचर है, ज़रूरत के सभी फीचर्स मिल जाते हैं दस लाख रुपए के बजट होने के बावजूद। वहीं ब्रेजा के अंदर आपको आ, मतलब अलॉय व्हील भी नहीं मिलते हैं, रियर में कैमरा वगैरह स्क्रीन वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा। तो अगर आप ये बेस मॉडल लेते भी हो तो भी आपको आगे जाकर पैसे इसमें लगाने पड़ेंगे। उसके बाद इस गाड़ी के अंदर 1.5 लीटर का इंजन है जिसकी माइलेज मतलब बहुत ही घटिया है, ठीक है। उसके अंदर आपको कोई भी स्मार्ट हाइब्रिड वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो मेरे हिसाब से जो जो ज़्यादा प्रैक्टिकल गाड़ी है दस लाख रुपये, दस लाख के बजट में, वो है FRONX, क्योंकि ब्रेजा के अंदर भले ही थोड़ा सा स्पेस वगैरह ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर FRONX के अंदर आपको लुक्स अच्छे मिल जाएंगे और स्पेस ठीक ठाक है। स्पेस के मामले में ऐसा कोई इशू है नहीं, पांच लोग बैठाना चाहो तो बैठ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और माइलेज मेन जो है इस गाड़ी का काफ़ी बढ़िया सा है और लुक्स वगैरह भी अच्छी खासी मिल जाएगी, फीचर भी आपको मिनिमल मिल जाते हैं, ज़रूरत के सभी फीचर दे रखे हैं। और आप इस गाड़ी के अंदर लेना तो डेल्टा प्लस ऑप्शनल लेना, जिसमें आपको छः एयरबैग मिल जाएंगे, तो आपके लिए वो सेफ्टी के लिए भी एक अच्छी चीज़ हो जाएगी। वैसे भी FRONX की सेफ्टी तो अच्छी है, देखने में लगती है, चलाने में भी फील होती है कि ये गाड़ी स्टेबल है। बाकी FRONX और ब्रेजा में से यही था आज का वीडियो। और एट the end आपके ऊपर ही डिपेंड करता है कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी है। मेरे ओपिनियन तो मैंने आपको बता दिया कि आपके लिए FRONX एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि दस लाख रुपए देने के बावजूद भी यहाँ पर आपको इस गाड़ी के अंदर कुछ ज़रूरत की चीज़ें हैं वो नहीं मिलती है। तो यहाँ पर आपको वो सारी चीज़ें भी मिल जाएंगी, लुक्स भी अच्छे मिल जाते हैं और आपको एक टॉप मॉडल वाली फील भी आ जाती है इस गाड़ी के अंदर बाहर से देखने में, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो मारुति सुजुकी ब्रेजा के एल एक्स आई वेरिएंट और FRONX के डेल्टा प्लस वेरिएंट की। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। वीडियो देखने के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.